मेरे किचन में बन चुकी है पानी पूरी। तो हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Alvina ki recipe. तो मैंने अपने किचन में बना ली है मज़ेदार सी करारी सी कुरकुरी सी पानी पूरी। अच्छा, पानी पूरी को बहुत जगह पुचका भी बोला जाता है, बताशे भी बोले जाते हैं, पानी पूरी भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए, आप यकीन नहीं करेंगे कि आपकी पानी पूरी होममेड घर में ही मार्केट की जैसी बिल्कुल परफेक्ट आपको मिलने वाली है। अब आसान हो गया है पानी पूरी घर में बनाना। बस मेरे इंग्रेडिएंट्स के साथ आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले हमने ले लिया है एक तसला, उसके अंदर मैंने सेम गिलास लिए मेजरमेंट के लिए। आपको दिखाना चाहती हूँ कि आपको कन्फ्यूज़न ना हो बिल्कुल भी। तो एक गिलास भर के मैंने लिया है रवा, रवा भुना हुआ नहीं, सादा है, और यहाँ पे गेहूं का आटा। तो बस इन दोनों को मैंने सेम ही मेजरमेंट गिलास का रखा हुआ है कि जिससे आपको कन्फ्यूज़न ना हो, एक साथ मैंने दिखाया। तो चलिए, हमने डाल लिए हैं थाल में रवा और थोड़ी सी जगह बना के इसके अंदर डालेंगे आटा गेहूं का। और बस इसके अंदर ऐड करेंगे वन एंड फोर्थ टी स्पून मीठा सोडा। जो ये मीठा सोडा है ना, तो ये इसे फुलाने का काम करेगा। तो बस ये देखिए, यहाँ पे हमने ले लिया है नॉर्मल जो हम चम्मच घर में यूज़ करते हैं, तो उसके हिसाब से आधा चम्मच है। और आप मेजरमेंट का ध्यान ज़रूर रखिएगा, अगर ज़रा सा भी मेजरमेंट ऊपर नीचे हुआ तो बहुत गड़बड़ हो सकती है। तो बस सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स हमने अच्छे से मिला लिए, रवा, आटा और मीठा सोडा। इन तीनों को मिलाने के बाद हम इसे अब गूंद लगाएंगे। तो बारी है पानी की। पानी मैंने रूम टेम्परेचर का लिया है, ना गर्म है ना फ्रिज का है। और इसे हमने फ़िल्टर का ही नॉर्मली बोतलें जैसे लेते पानी का, सादा पानी है। आप कोई भी पानी, साफ़ पानी लेके इसे गोंद लगा लें। तो बस यहाँ पे देखिए, मैंने धीरे धीरे हाथों से पानी डालते जाना है और गूंद लगाते जाना है। अच्छा, हमें बिल्कुल भी एकदम हाथ से मसलना नहीं है कसके कसके, और ना ही हमें सूखा टाइट टाइट सा गूंदना है। एक सॉफ्ट डोसा तैयार करना है। तो बस यहाँ पे देखिए, मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल रही हूँ। आपको भी एकदम से नहीं डालना है, क्योंकि अगर ये आटा गीला हो गया, आपने कोई भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड करा तो मेजरमेंट बिल्कुल बेकार हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो इसीलिए आपको मेजरमेंट का बहुत ध्यान रखना है, हाथों से थोड़ा थोड़ा पानी लेते जाना है और गूंद मारते जाना है। तो आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे हल्के हल्के हाथों से खाली इसको ऐसे मसल मसल के इसको चिकना कर रही हूँ। अभी आप देख सकती हैं आटा पूरा बिखरा हुआ है, अभी ये सेट ही नहीं हुआ है। तो दो से तीन मिनट जब आप ऐसे करते रहेंगे, गूंदते रहेंगे, तो हमारा डो एकदम परफेक्ट बन जाएगा। तो देखिए, आटे की तरह हमारा ये देखिए इंग्रेडिएंट्स रेडी हो गया है, रवा, आटा और सोडे का। तो हम नॉर्मली जैसे रोटी का आटा करते हैं, देखिए सेम वैसे ही बन चुका है।
तो बस इस बेस पे मैं इसे गोल करके देखिए ना ज़्यादा टाइट है और ना ज़्यादा सॉफ्ट है। तो यहाँ पे देखिए हमने गोल सा बना के इसे रख दिया है। अब हम करेंगे इसको रैप कि इसमें हवा नहीं लगनी चाहिए। तो अच्छा, मैंने तो इस रैप पैक से कर रहा है, ज़रूरी नहीं कि आप इससे करें। घर में जो हमारी प्लेन पॉलीथीन आती है यूज़ के लिए, सब्ज़ी वगैरह आती है, तो आप उस वाली भी पॉलीथीन में पैक करके रख सकते हैं। बस इसमें हवा नहीं लगनी चाहिए। हवा नहीं लगने का टाइम बस पंद्रह से बीस मिनट है। आप पंद्रह से बीस मिनट बस इसे रख दें, ना ज़्यादा देर और ना कम टाइम में। बीस मिनट के बाद इसे हम ओपन करेंगे। तो बस यहाँ पे देखिए कपड़ा डाल के मैंने रख दिया है और मिलते हैं बीस मिनट के बाद। तो लीजिए बीस मिनट हो चुके हैं। यहाँ पे सारे सामान के साथ आ गई हूँ। ये है गेहूं का आटा, इसके अंदर कोई रवा कोई सोडा नहीं मिला है, प्लेन आटा है। यहाँ पे हमने ले लिया बेलने के लिए बेलन और पटरा ले लिया है, साथ में एक कपड़ा ले लिया है, सूखा है ये, बिल्कुल भीगा नहीं है, और एक ट्रे ले ली है। ट्रे में हम इसे रखते जाएंगे। तो बस अब आगे चल के हम देखते हैं हम इसे क्या करते हैं। तो सबसे पहले ट्रे पे हम कपड़ा डाल लेंगे कॉटन का और अब हम इसे खोलते हैं। तो आइए इसे खोल के देख लेते हैं कि इस आटे की कंडीशन क्या है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको अनरैप करूँगी, इसकी रैपिंग हटा लूँगी। तो यहाँ पे देखिए झिल्ली हटाने के बाद आटा हमारा पहले से थोड़ा टाइट हो गया। ये देखिए क्यों हो गया है, क्योंकि जब ये इतनी देर रखा रहा तो जो रवा होता है ना उसने पानी सोख लिया है। अच्छा, अब हमें बहुत देर इस आटे को नहीं गूंदना है, हल्के हाथों से गूंद मारनी है। ये देखिए बस ऐसे करके हल्के हल्के हाथों से गूंद मार के हमें रख लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं मसलना है। तो ये देखिए हल्के हल्के हाथों से मैं गूंद मार मार के रखती जा रही हूँ। तो बस इसी तरीके से आपको भी गूंद लगा लेनी है। तो एक साइड जब इस तरीके से गूंद लग जाए तो वापस से हम इसे पलट देंगे। तो बस देखिए एक साइड मैंने गूंद लगा ली है, अब बारी है इसकी पलटने की। तो बस यहाँ से देखिए हमने हल्का, और आपको बहुत तेज़ तेज़ नहीं हाथ लगाना, हल्का ही हल्का हाथ लगा के गूंद मार लेनी है। तो बस इस तरीके से बहुत ज़्यादा ये प्रोसीजर आपको आधा मिनट या एक मिनट करना है, बस इससे ज़्यादा आपको नहीं करना है। तो बस यहाँ पे देखिए गूंद लगाने के बाद मैं इस आटे को वापस से फोल्ड करके मतलब इसे फिर से रोल बना लूँगी। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा रोल बन के रेडी हो गया है। तो अब आटे को हमें ज़्यादा नहीं कुछ करना, हल्के हल्के हाथों से मसल के रख लेना है। बस हथेली से बिल्कुल रवे के दाने को हमें मिलाना नहीं है, हल्के हल्के हाथों से करना है। तो बस एक पटरे पे हमने देखिए इस आटे को ले लिया है और हम इसे एक चपटा सा बना लेंगे। तो इसे हम ऐसे करके चौकोर सा बना के इसे गोल नहीं रखना है, बस चिपका देना है। तो देखिए मैं कैसे पटरे पे इसको चिपका रही हूँ।
उसके बाद हमने बराबर साइज़ के आटे को अलग-अलग भाग में बांट दिया और ये देखिए मैं हाथों से रोल करके इन सबको अलग कर लूँगी और यहाँ पे देखिए इन्हीं को रोल बना के मैं रखती जाऊँगी। तो बस यहाँ पे इसी तरीके से हम सारे रोल रेडी कर लेंगे। तो बस रोल रेडी होने के बाद बारी आती है इनकी कटिंग की। तो यहाँ पे देखिए मैंने छोटी-छोटी लोई जो हमें बताशे बनाने हैं जितने बड़े मैंने लोई ले ली है, ये देखिए। तो बस इसी तरीके से हम गोल करते जाएंगे और इसे रख लेंगे। इसके साथ हमें यहाँ पे देखिए इसी तरीके से सारी लोइयाँ बना लेनी। एक पॉलीथीन लेना नॉर्मल जो घर में आती है, उसके अंदर हमें इसे रख देना है। फिर से हम जितने रोल हैं इसी तरीके से हम कटिंग करते हुए जाएंगे। ये देखिए तो मैंने एक रोल कट कर लिया, ये दूसरा रोल है और इसे भी हम सेम प्रोसीजर लोई बनाते हुए चलेंगे। तो बस यहाँ पे देखिए मैं जैसे आपको ये वाला दिखा रही हूँ, आपको सारे रोल ऐसे ही करने हैं। तो बस यहाँ पे देखिए मैंने रोल बना के कटिंग करके लोई बना के इसको रख रही हूँ एक पॉलीथीन में, जो कि घर में इजीली मिल जाती है। तो बस यहाँ पे देखिए हमने अच्छे से सारी लोइयाँ रेडी कर ली है। अब बारी है इसके अंदर खुश्की डालने की। तो सूखा आटा मैं थोड़ा सा प्लेन गेहूं का आटा डाल दूंगी जो मैंने अलग रखा था, उससे क्या होगा कि ये चिपकेंगी नहीं। तो बस आपको इसी तरीके से हल्के हल्के हाथों से इसे ऊपर नीचे करके मिला लेना। ये देखिए सब में खुश्की लग चुकी है। बस इसी तरीके से ड्राई कर लेना है। तो जैसे मैंने बाकी की कटिंग करी है वैसे ही आप सारे रोल की कटिंग करके सारी लोइयाँ इसी झिल्ली में रख लें और आटा मिलाएं और इसको ड्राई कर लें। तो बस इसी सिंपल सा स्टेप करना है आपको, मिलाना है हल्के हाथों से कि बस चिपकना नहीं चाहिए, बेलने में इजी हो जाए और ज़्यादा खुश्की नहीं डालनी जिससे परत लग जाए। तो बस आप ये देखिए मैंने ज़मीन पे ही इसे बेलना, मतलब ये ज़मीन का मेरा एक दस्तरखान है जिसे बोलते हैं वॉलपेपर, उसी पे मैं बेल रही हूँ इसको और ये बहुत इजी तरीके से होगा। तो देखिए कितनी आसानी से हमारा फटाफट से सारे बताशे के पूड़ियाँ रेडी हुई जा रही पानी पूरी की पूरी। देखिए मैंने बेल ली है। अच्छा, इसके अंदर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है ना, ज़्यादा मोटी होनी चाहिए ना ज़्यादा पतली, बस नॉर्मल तरीके से आपको बेलना है। तो आधा हम इस तरीके से बेल लेंगे। फटाफट से हमें इसे बेलते हुए इसी तरीके से हमें एक साइड से लगाते चलना है। तो ये देखिए ना ज़्यादा मोटी है ना पतली है, नॉर्मल है बस। तो इसी तरीके से हम सब बेल लेंगे। आपको बेलन का ध्यान रखना रहेगा। और अब कपड़े को हम फोल्ड करके इसी के ऊपर डाल देंगे, उसी कपड़े को।
तो अब इसके ऊपर हम वापस से बेलेंगे और इसके ऊपर पूरियाँ रखते जाएंगे। तो बस इसी तरीके से सारा प्रोसीजर करते हुए एक नीचे परत, एक ऊपर, इसके ऊपर एक और कपड़ा रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं इसी के ऊपर बेल के फिर से रखती जाऊँगी। तो जो भी हमारे पास लोई बची हुई हैं इन्हें भी फटाफट से हम बेल लेंगे। बेलने का प्रोसीजर सेम उसी तरीके से रहेगा, ना मोटा ना पतला, नॉर्मल। ये देखिए सारी हमारी लोई बेल चुकी है। अब इसके ऊपर मैं इसी कपड़े को फोल्ड करके रखूँगी और इसके ऊपर इस कपड़े को सीधा करके रख दूँगी। अगर आपके पास और एक्स्ट्रा कपड़े हों तो ज़रूर रखें। फ्राई करने का बस तरीका ये होगा, सबसे पहले जो हमने बेली है उन्हें फ्राई करेंगे, फिर बीच वाली को करेंगे, फिर ऊपर वाली को। यानी जिस हिसाब से बेलेंगे, सबसे पहले जिनको बेलेंगे उन्हीं को हमें फ्राई करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं फ्राई करना। तो यहाँ पे मैंने ले लिया मस्टर्ड ऑयल, तेज़ करके पका लिया है। उसके बाद फ्लेम को हमने नॉर्मल करी है, स्लो नहीं करना आपको, तेल बिल्कुल भी ठंडा नहीं करना है, ना बहुत गर्म खौलता हुआ कि जल जाए। तेल को एक बार गर्म करने के बाद इसे नॉर्मल फ्लेम पे रखना है। सारा खेल आपका बस फ्राई करने पे है। अगर आप इस तरीके से फ्राई कर रहे हो ना, कि आप देखिएगा फ्राई करने का तरीका मैं चम्मच को कैसे चला रही हूँ, तो आपकी एक भी पानी पूरी मुलायम नहीं पड़ेगी, सब फूलेंगी। देखिए मैं आगे की तरफ इसे धक्का दे रही हूँ पूरी को, और ये देखिए चलाती जा रही हूँ और हमारी पानी पूरी फूलती जा रही है। ये देखिए, तो बस इसी प्रोसीजर के हिसाब से आपको फ्राई करना है। अगर आपका हाथ स्लो हुआ या आपने बीच में इस तेल को ऐसे नहीं फेंका या फिर पूरी पीछे आ गई, चम्मच के नीचे आ गई, तो आपकी पूरी नहीं फूलेगी। तो सबसे ज़्यादा जो एक मतलब होता है ना पानी पूरी की आर्ट, वो है आपको इस तरीके से फ्राई करना। देखिए यहाँ पे मैंने इस चम्मच को रोक दिया है तो हमारी पानी पूरी भी आधी फूली है। जब आप पानी पूरी को प्रॉपर जैसे डालेंगे, हाथ चलाते रहेंगे, तो पानी पूरी आपकी इसी तरीके से फूल फूल के रेडी हो जाएगी। तो बस फ्राई करने का तरीका आपको देखना है कैसे मैंने फ्राई करा, इसी तरीके से सारी पानी पूरी मैंने फ्राई कर ली है। तो इतने आटे में कम से कम डेढ़ सौ पानी पूरी मेरी रेडी हो गई है। और ये देखिए क्या मज़े की करारी सी क्रिस्पी सी पानी पूरी हमारी रेडी हो चुकी है। तो मैंने इसे इंजॉय करा, बड़ा मस्त लगी मुझे तो खाने में बड़ी मज़े की लगी, लग ही नहीं रहा था ये कि घर में बनी है। मार्केट से जैसे आती हैं आप बना के रख लें, एक अच्छे से पॉलीथीन बैग में इसको अच्छे से झिल्ली में बांध के रखें तो ये पानी पूरी बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं पड़ेगी। मतलब नॉर्मल फ्लेम पे तेल को गर्म रखना है और पूड़ियों को तलते रहना है, क्रंची बना लेना। तो बस आइए करते हैं बाउल में सर्व। मैं आपको दिखा रही हूँ एक एक करके कि ये देखिए कितनी मज़े की फुली फुली सी पानी पूरी बनी है।
आपको I hope पसंद आई होगी मेरी ये रेसिपी, क्योंकि ये मुझे बहुत पसंद आई पर्सनली कि हमें जब पानी पूरी का बड़ा शौक़ होता है खाने का तो मन करता है कि घर में और भाई बहन होते हैं या कज़न होते हैं तो मज़ा आता है ना कि कंपटीशन करें। और बाहर से पानी पूरी तो बहुत महंगी हो गई है अब तो, तो बस घर में बनाएं, अपने कज़न और अपनी फैमिली के साथ खूब कंपटीशन करें पानी पूरी का और मज़े करें। अगर आपने देखना है कि मैंने पानी पूरी का पानी कैसे बनाया है, हरा मार्केट वाला पानी पूरी, तो मैं आपको लिंक दे दूंगी आई बटन में, मैं पानी पूरी का वो लिंक दे दूंगी, आप उसमें जाके पानी बताशे का और पानी पूरी का पानी आप देख सकते हैं कि मैंने कैसे बनाया और वो बहुत टेस्टी मज़े का बना था। तो बस अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब alvina ki recipe को, और बेल आइकन को हिट कर दें जिससे मेरी वीडियो की कोई भी नोटिफिकेशन हो सबसे पहले आप लोगों को मिल जाए। मिलते हैं इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ। और हाँ, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको पानी पूरी कैसी लगी और मेरी मतलब बेस्ट ये रेसिपी मुझे बहुत पसंद आई तो कमेंट में ज़रूर बनता है बताना किसको किसको पानी पूरी बहुत पसंद है। तो बस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें, मेरे चैनल को कर लें subscribe. Thank you so much guys, keep watching my all videos. अल्लाह हाफिज़।